आज के समय पर लोग कितने मतलबी हो चुके हैं। आज लोग सिर्फ अपना मतलब जान निकालना जानते हैं। मतलब निकलेगा और बाकी किसी के जान के साथ कोई लेना देना नहीं। इस समय हम डंपिंग यार्ड पे मौजूद हैं, जो म्युनिसिपल कमेटी का जहाँ पे गंद जहाँ पे डाली जाती है, उस यार्ड पर हम मौजूद हैं और आप देखेंगे कि गंदगी ही गंदगी आपको देखने को मिलेगी। एक तो आपको यहाँ पर इस गंदगी से निकलता धुआं देखने को मिलेगा, जिससे आसपास के लोग काफ़ी परेशान हैं। और दूसरी तरफ अगर आप देखेंगे तो ये वो गायें हैं जो यहाँ पर अभी कचरा खा रही हैं। यहाँ पर जिस प्लास्टिक को बैन कर दिया गया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, उस प्लास्टिक को खा रही हैं, जिस प्लास्टिक से कहते हैं कि काफ़ी बड़ा नुकसान हो सकता है। आप मानेंगे नहीं, इस गंदगी में दो मिनट सांस लेना तो छोड़िए, खड़ा रहना भी मुश्किल है। और उस गंदगी में बैठकर ये गाय यहाँ पर ये क्या खा रही हैं? गंदगी। क्या खा रही हैं? प्लास्टिक। और सांस लेना मुश्किल है। ये तस्वीरें आप देख रहे हैं, ये मैं बिल्कुल आपको अकरमाबाद के साथ में दिखा रहा हूँ, जहाँ पे ये डंपिंग यार्ड है, वहाँ पर ये तस्वीरें दिखा रहा हूँ। यकीन मानिए खड़ा रहना बड़ा मुश्किल है। और आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर ये यहाँ पर रहकर अगर ये गंदगी खा रहे हैं, दैट मीन्स कि यहाँ पर ये भूखे हैं, मतलब कि इन्हें कुछ नहीं दिया गया है, तभी जाकर ये इस गंदगी में बैठ के इस प्लास्टिक को, इस कचरे को, इस कूड़े को खा रही हैं। और लोग इतने मतलबी हैं, जब उन्हें दूध चाहिए, जब उन्हें बेल हल चलाने के लिए चाहिए, उस समय वो उसका इस्तेमाल ज़रूर करेंगे, लेकिन उसे खाना नहीं देंगे, उसे पानी नहीं देंगे, लेकिन उसे इस तरह से कचरे के बीच में छोड़ देंगे। आप माने कि आपको आ, कुछ गाय की जो है वो स्टिकरिंग भी दिखाएंगे, जहां पर नंबरिंग, सीरियल नंबर जो है वो दिए होते हैं, जिससे पुष्टि की जा सकती है आखिरकार ये किसकी गाय है, किसके जानवर हैं। लेकिन ये कर्तव्य जो है वो कहीं ना कहीं म्युनिसिपैलिटी का बनता है और म्युनिसिपैलिटी को कदम, कड़े कदम उठाने पड़ेंगे, जिसके चलते ये लोग इस तरह की हरकतें ना करें। अगर आप तस्वीरें देखेंगे, ये तस्वीरें जब आप देखते हैं तो दुख लगता है, हैरान कर देने वाली तस्वीरें हैं कि गाय को किस तरह से यहाँ पर छोड़ दिया गया है, किस तरह से गाय जो है वो कचरा, कूड़ा, करकट खा रहा है और कोई भी इस पे देखने वाला यहाँ पर नहीं, कोई भी। ये तस्वीरें यहाँ की हम देखते हैं, ये तस्वीरें ये हम डंपिंग यार्ड डोडा की देख रहे हैं, जहाँ पर गंदगी को फेंका जाता है। लेकिन हम ये भी देखते हैं जहाँ पर गाय को छोड़ दिया जाता है। कुछ ऐसी गायें हैं, आप यकीन मानेंगे, कुछ ऐसी गायें हैं जिसके कान पर स्टिकर तो ज़रूर लगा था, लेकिन वो निकाल दिया गया जानबूझ के कि इसकी पुष्टि ना की जाए, ये आखिरकार गाय किसकी है। इस तरह की भी हरकतें जो हैं वो लोग करते हैं, अपनी गाय को अपने मतलब के लिए यूज़ करते हैं और बाद में छोड़ देते हैं। हमारे साथ एक युवा है, यहाँ के लोकल युवा हैं, इनसे बातचीत करेंगे।
नाम जानना चाहूँगा आपका।
नमस्कार, मेरा नाम अजय रैना।
अजय जी, मेरे, मेरे को बताएं, आखिरकार जिस तरह से हम ये तस्वीरें देखते हैं, लोग अपने इस्तेमाल के लिए गाय को रखेंगे, दूध निकालेंगे, लेकिन जब खाने की बारी आएगी, अब देखिए आप खुद सोचिए, इस कचरे में जहाँ पर खड़ा रहना नहीं बनता, सांस तो एक दूर की बात है, खड़ा रहना नहीं बनता, उस कचरे में गाय आके खाना, लगभग मैं डेढ़ घंटे से देख रहा हूँ, ये निकाल निकाल के खा रही है, कचरा खा रही है। That means ये भूखे हैं। इनकी हम हालत देख के, आखिरकार जब वो पाल नहीं सकते तो पाल क्यों रहे हैं? और सबसे बड़ी बात है कि अपने मतलब के लिए उसको इस्तेमाल करेंगे और बाद में कचरे में डाल देंगे।
जी बिल्कुल सही बात की आपने। गाय को अपने इस्तेमाल के लिए जब दूध होता है इसको तब अपने इस्तेमाल के लिए रख लेते हैं, बेल होगा तो हल चलाने के रख देंगे, लेकिन जब इस्तेमाल हो गया, उसका काम निकल गया लोगों का, उसके बाद ऐसे छोड़ देते हैं रास्तों में कचरे। यहाँ देखिए अभी प्लास्टिक खा रही है गाय, इनको खाने के लिए नहीं मिल रहा है। अब जिन लोगों की है उन्होंने ऐसे लावारिस छोड़ दिए। यहाँ भी कचरे वाले आए हैं कचरा फेंकने, और इसके साथ ही यहाँ भी ये कचरा बैठ के खाएंगी गाय। ये बहुत गलत है। जिन लोगों की है ये, उन लोगों को सब बहुत गलत है ये, उन लोगों को कड़ा क्या बोलते हैं, जुर्माना होना चाहिए इस चक्कर में। मैं यही कहना चाहता हूँ।
नहीं अजय जी, जुर्माना होना चाहिए, जुर्माना आते हो, हो रहा है, हम कब काफ़ी टाइम से देख रहे हैं जुर्माना होते हैं, लेकिन उस तरह से नहीं होते, उस तरह के कदम नहीं उठाए जाते जिसके चलते ऐसी चीज़ें देखते हैं हम, ऐसी तस्वीरें यहाँ पर देखते हैं।
जी हाँ, क्योंकि जो एडमिनिस्ट्रेशन ने जुर्माना रखा है इसका क्या बोलते हैं, सौ रुपये पाँच सौ रुपये रखा होगा लगभग। मैं कहना चाहता हूँ एडमिनिस्ट्रेशन से कि जो इसका जुर्माना है, जितनी गाय की कीमत है उस कीमत के मुकाबले जुर्माना रखें, तब जाके ऐसा बंद होगा कि गाय ऐसे रास्तों में ना घूमेंगी, नालियों में ना खाएंगी, जो ऐसे प्लास्टिक खा रही है यहाँ पे ऐसे ना करेंगी गाय तभी आके।
तो आपकी तरफ से क्या लगता है, क्या कदम उठाने चाहिए और क्या कड़े कदम होने चाहिए, और ख़ास करके लोगों को क्या करना चाहिए? क्योंकि लोग इस तरह की जब हरकतें करते हैं, एक जब ऊपर वाले ने हमें इंसान बनाया है, हमें सोच दी है, हर कुछ हम कर सकते हैं, समझ सकते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी हम इस तरह की हरकतें करते हैं।
मैं तो कहना चाहता हूँ लोगों को अवेयरनेस भी लानी चाहिए इस चक्कर में। एडमिनिस्ट्रेशन ये कदम उठा सकती है कि लोगों को घर घर जाके समझाए कि गाय ऐसे आपको इस्तेमाल करनी है, ऐसे काम आनी है, दूध देने के काम आएगी, इसको छोड़ना नहीं है, पालना है, दूध फिर दे सकती है।
नहीं, हम हम गाय को पूजनीय भी मानते हैं, पूजनीय मानते हैं हम गाय को, गाय का दूध को हम अमृत मानते हैं, या गौमूत्र की बात की जाए या गौ को ही बात की जाए, हम उसे पूजते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी हमारे कुछ ऐसे लोग हैं वो भी इस तरह की हरकतें करते हैं।
जी। जी हाँ, ऐसे लोग हैं हमारे भी जो ऐसी हरकत करते हैं। अब जैसे आपने कहा गाय का मुँह क्या बोलते हैं, गौमूत्र है, गाय का दूध है, गाय का गोबर भी हमें खाद के काम आता है बनाने के।
बिल्कुल
यही मैं कहना चाहता हूँ कि जो लोग ऐसा करते हैं हरकत, उनको बहुत क्या बोलते हैं, कड़ी सज़ा होनी चाहिए। मेरे हिसाब से जुर्माना होना चाहिए उनको कड़ा।
कड़ा जुर्माना होना चाहिए। देखिए ये युवा थे हमारे साथ, एक बातचीत यहाँ पे की जा रही थी। तस्वीरें आपको फिर से एक बार दिखाना चाहूँगा और प्रयास ये रहेगा कि खास करके म्युनिसिपल इस पे एक कड़ा संज्ञान जरूर ले। अगर म्युनिसिपल को इसके बारे में नहीं पता है कि आखिरकार क्या हो रहा है डंपिंग यार्ड में, तो कम से कम ये तस्वीरें देख के वो ये समझे और यहाँ पर आकर कम से कम जिनके ऊपर टैगिंग की हुई है उनके सीरियल नंबर्स निकाल के, इनके मालिक को निकाल के कड़ा से कड़ा जुर्माना जो है इन पर ज़रूर होना चाहिए। क्योंकि इस तरह की जो है गाय को यहाँ पर छोड़ देना, इस तरह से आप देख रहे हैं किस तरह कचरे में है, कचरा खा रही है। और ये तस्वीरें आप देख रहे हैं, तस्वीरें डंपिंग यार्ड यहाँ पे आप खुद देख रहे हैं कि किस तरह से गाय जो है वो कचरा भी खा रही है, प्लास्टिक भी खा रही है। खुद तस्वीरें देख रहे हैं प्लास्टिक खाते हुए की तस्वीरें। और लोग आखिरकार किस मानसिकता से आते हैं ऐसे लोग जो इस गाय को यहाँ पर छोड़ देते हैं? कड़ा प्रयास और कड़े कदम जो है म्युनिसिपल की तरफ से होने चाहिए और उन लोगों पे कड़ा जुर्माना किया जाना चाहिए जो यहाँ पर इस तरह की हरकतें कर रहे हैं, जो इस तरह से गाय माल मवेशी को छोड़ देते हैं, सिर्फ अपने मुफाद के लिए, अपने फ़ायदे के लिए सिर्फ उसे इस्तेमाल करते हैं, चाहे वो दूध हो चाहे बाकी चीज़, उसी उसी के लिए इस्तेमाल करते हैं और उसके बाद इस तरह से लिवारिस की तरह इन्हें कचरों में छोड़ दिया जाता है और ना खाना तक जो है वो इन्हें नहीं दिया जाता है। इसलिए ये गाय यहाँ पर आके कचरे से अपना पेट भरती हैं, अपने जो जिस प्लास्टिक को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा जो है वो बैन कर दिया गया है, ये कह के कि ये खतरा है एक जीवन के लिए, और वो उस उसे ये खाकर अपना पेट भरते हैं। तस्वीरें यहाँ की, इस पर कड़े कदम जो है वो उठाने चाहिए। टीएलआर का भी यही प्रयास था, इसीलिए यहाँ पर आए थे और प्रयास के चलते मैं आपको बता दूं कि कड़े कदम जो है वो ज़रूर उठाने चाहिए और इस तरह की तस्वीरें हमें यहाँ पर देखने को ना मिले। म्युनिसिपल इस पर कड़े कदम जो है वो उठाए। देखते रहें टीएलआर। आपका इस सब पे क्या कहना, अपनी राय ज़रूर रखिए। दीजिए इजाज़त।